नमस्कार, मैं praveen bajpai अपने यूट्यूब चैनल मैं praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। SSC CHSL 2020 tier-2 की जो बच्चे प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज हम एक ही टॉपिक पे दो tier-2 की जो आरटीआई की कॉपी हैं उनका कंपैरिजन करने वाले हैं। एक स्टूडेंट के मार्क्स हैं 53, दूसरे के हैं 77। जो आप लोग कहते हैं हर बार कि ये जो tier-2 का एग्ज़ाम है वो लक बेसिस होता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप दोनों कॉपियों को देखिए, आपको खुद अंतर समझ में आ जाएगा। हर बार आप एग्जामिनर को अपनी गलतियों के लिए नहीं गलत ठहरा सकते। तो आप देखिए कॉपियों को, आपको खुद अंदाज़ा लग जाएगा कि कहीं ना कहीं चीज़ें वेरी करती हैं, और अगर आप अच्छा लिख के आएंगे तो आपको डेफिनेटली अच्छे नंबर मिलेंगे। तो इस कन्फ्यूज़न को अपने दिमाग से निकाल दो कि आप अच्छे नंबर नहीं ले आ सकते। और इस वीडियो के लास्ट में कुछ ऐसी टिप्स मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आप उनको फॉलो करेंगे तो 110% आप बहुत अच्छा स्कोर tier-2 के एग्ज़ाम में करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप लोगों के बीच में शेयर करना चाहता हूं कि अगर आप SSC CHSL 2020 tier-2 यानी कि डिस्क्रिप्टिव के एग्ज़ाम में 70 प्लस स्कोर करना चाहते हैं तो आज ही हमारे complete tier-2 PDF plus video course को ज्वाइन कर सकते हैं। इस कोर्स में आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। यहाँ पे हम 40 प्लस जो आरटीआई की कॉपी हैं उनका वीडियो लेक्चर के माध्यम से यहाँ पे एक्सप्लेनेशन कराएंगे। उसके अलावा आपको ढेर सारे वीडियोस मिलेंगे कि किस तरीके से आपको ऐसे लिखना है, कैसे लेटर लिखना है, और अगर कॉमन टॉपिक पे आएगा ऐसे तो कैसे लिखेंगे, अगर करंट टॉपिक पे आएगा तो कैसे लिखेंगे, लेटर फॉर्मल इनफॉर्मल कैसे लिखेंगे, प्रिसाइज राइटिंग, वो सारे वीडियोस आपको मिलेंगे। उसके अलावा 100 प्लस ऐसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट ऐसे हैं उनकी पीडीएफ मिलेगी, 100 प्लस लेटर की पीडीएफ मिलेगी, उसके अलावा प्रिसाइज की पीडीएफ मिलेगी। कहने का मतलब ये है कि इस कोर्स को लेने के बाद आपको कोई बुक वगैरह परचेज करने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके अलावा जो सबसे खास इस कोर्स की बात है वो ये है कि हम आपकी टिल एग्ज़ाम कॉपी चेक करेंगे। यहाँ पे आपको डेली एसे और लेटर की प्रैक्टिस कराई जाएगी, डेली आपकी कॉपी चेक होगी, डेली आपको मार्क्स मिलेंगे। अगर आप ईमानदारी से मेहनत करोगे, जो चीज़ें यहाँ पे मैं प्रोवाइड कराने वाला हूँ उन पे अगर अच्छे तरीके से आप काम करोगे तो 100% आप 70 प्लस स्कोर डिस्क्रिप्टिव के एग्ज़ाम में करके आओगे। अगर आपको इस कोर्स के रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आपको करना क्या है, 6307185699 इस नंबर पे आपको व्हाट्सएप पे मैसेज करना है, आपको इस कोर्स के रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, वन बाय वन दोनों कॉपियों को देखते हैं, आपको खुद ब खुद सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। उसके अलावा वीडियो के लास्ट में आपके लिए बहुत कुछ है जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोग ये कॉपी देख पा रहे होंगे 53 नंबर वाली, जिसमें ऐसे में 28 नंबर हैं और लेटर में जो नंबर है वो 25 हैं। तो पहले इस कॉपी को देखते हैं, फिर 77 नंबर वाली कॉपी देखते हैं। तो ऐसे आया है आपका भारत में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, संवैधानिक प्रावधान और सार्वजनिक बहस। एक ही टॉपिक है, सेम टॉपिक, और 2019 की दोनों कॉपियां हैं और दोनों के बीच में कहीं ना कहीं कंपैरिजन जो है वो काफ़ी ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल होगा। तो इन दोनों के बीच में जो कंपैरिजन है उससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी।
तो किस तरीके से स्टूडेंट ने लिखा है कि मानव के व्यक्तित्व के विकास एवं गरिमापूर्ण जीवन हेतु अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता आवश्यक माना गया है। हमारे देश के संविधान के भाग थर्ड के अंतर्गत मौलिक अधिकारों के अंतर्गत अनुच्छेद उन्नीस वन का में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को परिभाषित किया गया है, जो कि अमेरिका के संविधान से लिया गया है। किसी भी देश को सशक्त एवं सबल बनाने हेतु यह आवश्यक है कि वहाँ की जनता को यह स्वतंत्रता हो कि वह सरकार की अच्छी नीतियों का समर्थन एवं खराब नीतियों का विरोध कर सके एवं अपनी बात वाक अभिव्यक्ति एवं प्रदर्शन के जरिए सरकार तक पहुँचा सके। आज के इस युग में सोशल नेटवर्किंग के माध्यम से अपनी बात किसी भी किसी भी स्थान से एवं किसी भी समय रख सकते हैं। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का मनोवैज्ञानिक रूप से मानव के मस्तिष्क में बहुत बढ़िया प्रभाव पड़ता है। अगर किसी स्थान या कार्यालय में लिंग, जाति, रंग अथवा किसी अन्य कारण से आपके साथ अगर अन्याय हो रहा हो तो आप अपनी आवाज़ उठा सकते हैं, परंतु इस स्वतंत्रता का कुछ लोग गलत फ़ायदा भी उठाते हैं। Social networking site Facebook, WhatsApp के ज़रिए भड़काऊ भाषण देते हैं एवं कुछ भी मिनटों में बहुत ज़्यादा एवं कुछ ही मिनटों में बहुत ज़्यादा तादाद में तादाद में भीड़ जमा कर लेते हैं, जिससे दंगा एवं तोड़फोड़ जैसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है एवं मॉब लिंचिंग जैसी भयावह एवं दुखद घटना घट जाती है। ऐसी परिस्थितियों में सरकार का अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को रोकना पड़ता है, जिससे कि नुकसान की आशंका कम रहे। सारतः यह कहा जा सकता है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के फ़ायदे के साथ साथ कुछ खामियां भी हैं, जिन्हें दूर करके एक श्रेष्ठ भारत का निर्माण करना चाहिए। तो 28 नंबर मिले हैं। अब पहले समझो कि क्यों 28 नंबर मिले हैं। देखो, जो टॉपिक है वो ये है कि भारत में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, संवैधानिक प्रावधान और सार्वजनिक बहस। टॉपिक को समझना बहुत ही ज़रूरी है आपके लिए। तो अगर आपको एक बार में चीज़ें नहीं समझ में आती हैं तो दो तीन बार पढ़िए। देखो, यहाँ पे जो टॉपिक है वो ये कहना चाहता है कि जो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है उसका संविधान में क्या प्रावधान है, यानी कि संविधान में वो किस आर्टिकल से लिया गया, उसके अलावा किस देश से लिया गया, उसके अलावा ये सार्वजनिक बहस का मुद्दा क्यों बना हुआ है। हो सकता है जिस टाइम पे टॉपिक पूछा गया हो उस टाइम पे कुछ इस पे डिबेट चल रही हो, कुछ इस पे कुछ ऐसा मुद्दा हो जिसकी वजह से ये थोड़ा लाइमलाइट हुआ हो, तो कहीं ना कहीं एग्जामिनर आपसे ये चीज़ें जानना चाहता है। और अगर आप इन चीज़ों को यहाँ पे डालेंगे तो आपको अच्छे नंबर मिलेंगे। कि ऐसे आपको 250 शब्दों में लिखना है तो आप इधर उधर कुछ भी मत भागो, आप टू द पॉइंट लिखो, क्योंकि टू द पॉइंट लिखोगे ढाई शब्दों में बहुत बेटर ऐसे आप लिख सकते हो। लिखने के लिए आप अपना जो ऐसे है उसको तीन पार्ट में डिवाइड करो, इंट्रोडक्शन, मेन बॉडी और कंक्लूजन। इंट्रोडक्शन में जो उसका मतलब जो सार है पूरा, जो उसके बारे में फैक्ट्स हैं, वो सारे बताने का प्रयास करो और अगर आप प्रेजेंट सिनेरियो से जोड़ सकते हो तो उसे जोड़ो। तो चलिए अब लेटर देख लेते हैं, फिर जो 77 नंबर वाली कॉपी है उसको देखते हैं। अब चूंकि इसे ऐसे में 28 मार्क्स मिले हैं तो कहीं ना कहीं लेटर में भी इसे कम नंबर मिलेंगे, क्योंकि ऐसा आपने अभी तक देखा होगा, जितनी भी आरटीआई की कॉपी मैंने आपको दिखाई, अगर ऐसे में कम नंबर हैं तो लेटर पे भी उसका प्रभाव पड़ता है। तो चलिए देखते हैं लेटर को। तो लेटर आया है, या मानते हुए कि आप सुरेश सीमा निवासी मकान नंबर तीन सौ इक्यावन देवनगर गली संख्या दो और पोस्ट देवनगर नई दिल्ली पिन कोड दिया हुआ है, एक सक्रिय कार्यकर्ता और देश के सुदूर क्षेत्र में अपने जनजाति समूह के बीच में रहकर कार्य कर रहे हैं। आप अपने क्षेत्रीय स्तर पर संबंधित अधिकारी उप जिलाधिकारी बस्तर छत्तीसगढ़ पिन कोड दिया हुआ है को पत्र लिखें जिसमें आपके समाज के लोगों द्वारा अनुभव की जा रही विविध समस्याओं के समाधान का आग्रह हो। तो सेवा में जिलाधिकारी महोदय बस्तर छत्तीसगढ़ पिन कोड दिया और वो डाल दिया है और डेट जिस दिन एग्ज़ाम था वो डेट डाल दी है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पे राइटर का जो एड्रेस है वो नहीं डाला है, जबकि राइटर राइटर का जो एड्रेस है वो सबसे पहले डालना है। सबसे पहले राइटर का एड्रेस, फिर उसके बाद डेट, फिर आपका रिसीवर का एड्रेस, ठीक है। तो वो चीज़ स्किप कर दी है तो कहीं ना कहीं ये भी एक गलत मिस्टेक की है यहाँ पे। तो आगे लिखा है कि विषय क्या है, क्षेत्रीय लोगों के समस्या के समाधान हेतु महोदय मैं सुरेश इस पत्र के माध्यम से आपका आपका ध्यान बस्तर के सुदूर क्षेत्र की ओर उत्कृष्ट कराना चाहता हूँ। मैं इस क्षेत्र में पिछले कुछ दिनों से निवास कर रहा हूँ एवं यहाँ की परेशानियाँ समझने का प्रयत्न कर रहा हूँ। इस क्षेत्र में जहाँ एक और बुनियादी ज़रूरतें जो पानी, बिजली की सम, बिजली की व्यवस्था नहीं है, वहीं दूसरी ओर डिजिटल इंडिया, मोबाइल गवर्नेंस जैसे शब्द यहाँ के निवासी सुने तक नहीं हैं। इस क्षेत्र के लोगों को साक्षर करने एवं रोजगार देने के साथ साथ यहाँ अस्पताल, स्कूल खोलने की अत्यंत आवश्यकता है, ताकि यहाँ के लोग भी साक्षर एवं स्वस्थ बनकर देश की आर्थिक प्रगति में अपना योगदान दे सकें। आशा करता हूँ कि आप मेरी समस्याओं को समझेंगे एवं जल्द से जल्द यहाँ की स्थिति सुधारेंगे। धन्यवाद सुरेश। फिर बाद में अपना एड्रेस डाला है तो इसे 25 मार्क्स मिले। तो जो आप लोग कहते हो कि यार एग्जामिनर के मूड पर डिपेंड करता है, तो आप खुद इस कॉपी को देखो तो आपको खुद लगेगा कि जो एग्जामिनर ने इसे 53 मार्क्स दिए हैं वो भी काफ़ी अच्छा स्कोर दिया है एग्जामिनर ने। अगर वो चाहता तो इससे भी कम मार्क्स दिए जा सकते थे। अब मैं 77 नंबर वाली कॉपी आपको दिखाता हूँ, आपको तो ये जो अंतर है वो और अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। उसके बाद आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उनको ज़रूर आप सुन के जाइए। तो कॉपी देख पा रहे होंगे 77 मार्क्स हैं और ऐसे में जो नंबर मिले हैं वो 38 हैं और जो लेटर में नंबर है वो 39 है। सेम टॉपिक की कॉपी है। तो टॉपिक है वो है भारत में व्यक्ति की स्वतंत्रता, संवैधानिक प्रावधान और सार्वजनिक बहस। तो मैंने आपको ये भी समझा दिया कि एक्चुअल में जो एग्जामिनर है वो आपसे क्या लिखवाना क्या चाहता है। अगर इस स्टूडेंट ने इस चीज़ को मेंशन किया होगा तो डेफिनेटली इसे अच्छे नंबर मिलेंगे। तो इसने लिखना स्टार्ट किया है कि भारत के संविधान में प्रत्येक नागरिक को व्यक्ति अथवा बोलने की स्वतंत्रता अनुच्छेद 19 के द्वारा प्राप्त है। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार भाग तीन में वर्णित है। आज़ादी के पूर्व भारतीयों का अत्यधिक शोषण हुआ, जिसे ध्यान में रखते हुए संविधान निर्माताओं ने एक स्वस्थ लोकतंत्र के निर्माण के लिए अनेक मौलिक अधिकार जो कि अमेरिका से लिए गए को शामिल किया। तो ज़ाहिर सी बात है, इसने टू द पॉइंट चीज़ों को मतलब एक्सप्लेन कर रहा है और कहीं ना कहीं उन्हीं चीज़ों को लिंक कर रहा है आपस में। फिर उसके बाद लिखा है कि परंतु क्या व्यक्ति की स्वतंत्रता हमें किसी अन्य देश राष्ट्र के विषय में बोलने की भी प्राप्त है? अब देखो, इसने जो मतलब आगे का जो पॉइंट था कि क्या मतलब अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जो है वो सार्वजनिक बहस का कारण क्यों बन रही है, मतलब ये जो पूछा है टॉपिक में कि सार्वजनिक बहस इस पर क्यों है, तो उसको अब बाद में एक्सप्लेन करने का प्रयास किया जा रहा है। परंतु क्या अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता हमें किसी अन्य देश राष्ट्र के विषय में बोलने की भी प्राप्त है? वर्तमान समय में यह सवाल किसानों द्वारा पंजाब, हरियाणा आदि राज्यों में हो रहे कृषि बिल पर आंदोलन, pop star Ayana America Mia Khalifa द्वारा ट्वीट के माध्यम से अपने विचार प्रकट करने के कारण उठा है, जिसका त्वरित जवाब विदेश मंत्रालय द्वारा दिया गया। चूँकि वर्तमान समय डिजिटल दुनिया का है और इसमें सोशल मीडिया अपनी अहम भूमिका निभा रहा है, इस परिदृश्य को देखते हुए संपूर्ण विश्व के देशों को एकजुट होकर रणनीति एवं सीमित रेखा तैयार करने की आवश्यकता है। इसमें दो राय नहीं है कि संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार संगठन द्वारा सभी मनुष्यों के अधिकारों को संरक्षण मिला है। साथ ही अनेकों बार देखा गया है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का गलत इस्तेमाल हुआ है, जिसका परिणाम साइबर बुलिंग साइबर बुलिंग, दंगे, जन आक्रोश और जान माल की हानि के रूप में प्राप्त हुआ है। चूँकि प्रत्येक चीज़ के दो पहलू होते हैं, सकारात्मक और नकारात्मक। सुंदरता देखने वाले की आंख में होती है और इसने बता दिया कि ये जो स्टेटमेंट है वो किसने दिया है, मार्गरेट वोल्फ ने दिया है। ठीक है, यहाँ सुंदरता का आशय सकारात्मक पक्ष से है। अतः देश के नागरिक होने के नाते हमारा कर्तव्य सभी अधिकारों का सही इस्तेमाल करना है एवं स्वस्थ समाज एवं मजबूत लोकतंत्र बनाने की जिम्मेदारी हमारी है। तो इसको जो 38 मार्क्स मिले हैं तो आप खुद समझ गए होंगे कि यहाँ पे देखो इसने कटिंग कर दी है, इस वजह से इसे 38 नंबर मिले हैं। हो सकता है अगर ये कटिंग ना करता, देखो जब कटिंग आप कर दोगे तो आप एग्जामिनर की नज़र में आ जाओगे। तो मेरी आपको सलाह यही है कि अगर बाई चांस आपसे कटिंग हो जाती है, वैसे तो आप अवॉइड करो। अगर आप सारा अपना ब्लूप्रिंट पहले बना लोगे कि इंट्रोडक्शन में आपको क्या डालना है, मेन बॉडी में क्या डालना है, कंक्लूजन में क्या डालना है, तो आपके पास पूरा रोड मैप होगा, तो आप लिखते चले जाओगे, कटिंग नहीं होगी। लेकिन बाई चांस अगर कटिंग हो जाती है तो आपको इसे काटना नहीं है, अवॉइड कर दो, वो इतना जल्दी दिमाग में नहीं आएगी एग्जामिनर के, ठीक है। तो यहाँ पे इसको क्यों इतने अच्छे नंबर मिले हैं, क्योंकि इसने टू द पॉइंट चीज़ों को एक्सप्लेन किया। देखो पहले भारत में व्यक्ति की स्वतंत्रता, संवैधानिक जो प्रावधान है उसके बारे में जिक्र किया, फिर सार्वजनिक बहस का मुद्दा क्यों बना हुआ है उस चीज़ को भी डायरेक्ट लिंक कर दिया तुरंत। तो यही चीज़ एग्जामिनर चाहता था लिखवाना और इसने वही चीज़ लिखी। तो आपको इतना घूमना नहीं है, आपको टू द पॉइंट रहना है और टू द पॉइंट अगर चीज़ों को एक्सप्लेन करेंगे तो आपको बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे। तो आप इसका जीता जागता उदाहरण आप लोग सामने हैं, आप लोगों के, आप लोग देख पा रहे होंगे 38 मार्क्स हैं। आप चलिए देख लेते हैं कि जो लेटर है वो किस तरीके से लिखा। चूँकि ऐसे में 38 नंबर हैं तो जाहिर सी बात है लेटर में भी अच्छे ही नंबर मिले होंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट भी पड़ता है इस चीज़ का। या मानते हुए कि आप सुरेश सीमा है, मैंने आपको लेटर पहले वाले ही कॉपी में बता दिया कि लेटर का टॉपिक क्या है, ठीक है। अब देख लेते हैं किस तरीके से लिखना स्टार्ट किया। देखो सबसे पहले आता है राइटर का एड्रेस, तो राइटर का एड्रेस डाल दिया कि मकान नंबर तीन सौ इक्यावन देवनगर, गली संख्या दो, पोस्ट देवनगर, नई दिल्ली और पिन कोड। उसके बाद दिनांक जिस दिन एग्जाम था वही डेट डाल दी। प्रतिष्ठा में उप जिलाधिकारी बस्तर छत्तीसगढ़, उनका पिन कोड, ठीक है। फिर आगे विषय जनजाति समूह की सामाजिक समस्याओं के समाधान हेतु आग्रह। महोदय जी सविनय निवेदन है कि मैं सुरेश एक सामाजिक कार्यकर्ता हूं। मैंने बस्तर जिले के जनजाति समूह का दौरा किया, जिससे मैंने वहां लोगों की अनेक समस्याओं को महसूस किया, जिससे जिसमें स्वच्छ पीने का पानी की अनुपलब्धता, गंदगी, पौष्टिक आहार की कमी एवं बेरोजगारी शामिल है, जिस कारण वहां लोगों में कई प्रकार की बीमारियां जन्म ले रही हैं तथा आर्थिक रूप से कमज़ोर होने के कारण वे सही इलाज उपचार लेने में असमर्थ हैं। अतः मेरा आपसे अनुरोध है कि उन लोगों के लिए मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध करवाएं एवं शासकीय स्वास्थ्य शिविर का आयोजन करवाएं, साथ ही मनरेगा के तहत रोजगार प्रदान करें जिससे उनका जीवन स्तर पे में सुधार आए। संलग्न स्वच्छ गंदगी, स्वच्छता गंदगी की कुछ तस्वीरें, मतलब संलग्न भी यहाँ पे ऐड कर दिया है। साथ धन्यवाद आपका भवदी सुरेश। तो यहाँ पे देखो इसने जो ऐसे मतलब लेटर लिखा है वो भी टू द पॉइंट लिखा है, जो समस्याएं हैं उनको बताया और उसकी वजह से क्या-क्या मतलब सोल्यूशन उनका क्या है वो भी एक्सप्लेन कर दिया। तो काफ़ी अच्छा जो लेटर है वो भी लिखा और जो मार्क्स मिले हैं वो 39 मिले हैं। तो आपको खुद लग रहा होगा कॉपी को देख के कि 39 मार्क्स ये डिज़र्व करता है। तो इसको अगर 77 नंबर मिले और जो इससे पहले कॉपी मैंने दिखाई उसमें 53 नंबर मिले तो आपको डिफरेंस खुद समझ में आ रहा होगा। तो बस मैं आपको यही समझाना चाहता हूँ कि यार इस चीज़ में अपना दिमाग मत लगाओ कि सारा कुछ लक बेसिस होता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप अगर अच्छे तरीके से एक राइट डायरेक्शन में मेहनत करोगे, अपनी जो चीज़ें हैं, अपना जो टॉपिक है, जो ऐसे है, उसको फैक्ट्स के बेसिस पे लेके जाओ। आप कॉमन लिखो ही मत। आपको उसके लिए करना क्या है, जितने भी आंकड़े हैं, जैसे कि स्वास्थ्य का आंकड़ा है जो रैंकिंग है, उसके अलावा गरीबी में जो हमारी रैंकिंग है, जितने रैंकिंग के जो डाटा हैं वो आप तैयार कर लो। इससे क्या है कि आप इस डाटा को कोई भी अगर टॉपिक आता है तो उससे आप लिंक कर पाओगे, तो इससे कहीं ना कहीं एग्जामिनर पे एक अच्छा इफेक्ट पड़ेगा। उसके अलावा जो टॉपिक आपको मिलता है उसे अच्छे तरीके से आपको पढ़ने की ज़रूरत है। उसके अलावा ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट बताने का प्रयास करो, और अगर प्रेजेंट कोई जो सिचुएशन है, प्रेजेंट अगर कोई घटना ऐसी है जिसे आप लिंक कर सकते हो तो उसे भी लिंक करो। तो जो अपना पूरा जो आपको कॉपी लिखनी है, जो अपना पूरा टीयर टू का जो माइंड सेट है वो फैक्ट्स पे फोकस करो। अगर फैक्ट्स पे डालोगे तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आप बहुत अच्छा स्कोर करके आओगे। और ये लक बेसिस वगैरह कुछ भी नहीं होता है। जैसे एक मिथ और बना हुआ है स्टूडेंट के दिमाग में कि हिंदी में अच्छे नंबर नहीं मिलते हैं, इंग्लिश में अच्छे नंबर मिलते हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। हिंदी में अगर अच्छा लिखोगे तो हिंदी में भी अच्छे नंबर मिलेंगे। आप लोगों को मैंने कॉपी दिखा दी, 77 मार्क्स हैं, जो कि डिस्क्रिप्टिव के हिसाब से काफ़ी अच्छा स्कोर है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, इंग्लिश में अगर बेटर लिख के आओगे तो इंग्लिश में अच्छे नंबर मिलेंगे, हिंदी में अगर अच्छा लिख के आओगे तो हिंदी में अच्छे नंबर मिलेंगे। तो ये सारा जो है मिथ है, इसका कोई भी अभी साक्ष्य नहीं है। तो बस आपको एक राइट डायरेक्शन में अपनी प्रिपरेशन एक पॉजिटिव एटमॉस्फेयर के साथ करने की ज़रूरत है। जो राइट गाइडेंस है वो कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो इसके लिए आप हमारे complete tier two PDF plus video course को ज्वाइन कर सकते हैं। इस कोर्स में आपको बहुत कुछ मिलने वाला है और मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि जितनी मेहनत मैं यहाँ पे आपकी कराने वाला हूँ, अगर ईमानदारी से आप मेहनत करेंगे तो 100% आप 70 प्लस स्कोर कर सकते हैं। तो अगर आपको इस कोर्स के रिगार्डिंग कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आपको करना क्या है, six three zero seven one eight five six double nine इस नंबर पे आप व्हाट्सएप पे मैसेज करिए, आपको इस कोर्स के रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। तो उम्मीद है कि अगर आपने इस वीडियो को पूरा अंत तक देखा होगा तो बहुत कुछ आप यहाँ से लेके जा रहे होगे। करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि एक राइट कंटेंट और एक राइट इन्फॉर्मेशन ज़्यादातर स्टूडेंट तक पहुंच सके। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।